Hello friends, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं आपके साथ एक makeup look शेयर कर रही हूँ, जिसमें मैंने आज create किया है करवाचौथ के लिए makeup look. बहुत ही सिंपल लुक है और साथ ही साथ जो मैंने लहंगा वियर किया है, ये लहंगा वही है जो मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने दो लहंगे परचेज़ किए थे। यदि वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जा कर के देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स, ये जो लुक मैंने create किया है बहुत ही सिंपल लुक है और उसमें मैंने कोई भी फाउंडेशन या फिर कंसीलर या कॉम्पैक्ट, ब्राउन्ज़र वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया है, सिंपली makeup किया है मैंने। यदि आप भी इस टाइप से लुक create करना चाहते हैं तो आप प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। फ्रेंड्स, इस लुक को create करने के लिए जो बेस makeup होता है वो मैंने सिर्फ दो चीज़ों को लेकर के create किया है, जिसमें फर्स्ट है लैक्मे की सीसी क्रीम और सेकंड है स्पिंस का बीबी पाउडर। तो फ्रेंड्स, ये लुक बहुत ही सिंपली है, आप प्लीज़ इसे देखिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप मेरा फेस बिल्कुल क्लीन है, जस्ट मैंने अभी फेस वॉश किया हुआ है और आप भी makeup करने से जस्ट पहले अपना फेस वॉश ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पर टोनर, और ये टोनर है मेरा गुड वाइब्स का, गुड वाइब्स का टोनर अप्लाई किया। उसके जस्ट बाद में जब वो एयर ड्राई हो जाए तब उसके बाद मैं यहाँ पर फेशियल ऑयल यूज़ कर रही हूँ। फेशियल ऑयल हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, इससे हमारा जो बेस makeup होता है वो बहुत ही ज़्यादा ग्लोई बनता है, तो इसलिए आप फेशियल ऑयल ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और जस्ट इसे अप्लाई करने के बाद हल्का हल्का सा इसे अपने फेस पर रब करके आपको इस तरह से हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है, तो इस तरह से आप मसाज कर लीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं भी मसाज कर रही हूँ। तो आपको भी फेशियल ऑयल अप्लाई करने के बाद इस तरह से अपने फेस, नेक, ईयर की अच्छे से मसाज कर लेनी है। देखिए इस तरह से ये मैंने तीस सेकंड से साठ सेकंड तक अच्छे से मसाज की है फेशियल ऑयल लगाने के बाद। तो आपको भी इसी तरह से करना है और पूरा बेस makeup और पूरा makeup कंप्लीट होता है तब तक मैं अपने जो लिप्स होते हैं उनको मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। तो उसके लिए आप कोई भी लिप बाम अप्लाई कर लीजिए। मैं यहाँ पर वैसलीन लगा रही हूँ ताकि मेरे लिप्स अच्छे से मॉइस्चराइज़ हो जाए। उसके बाद यहाँ पर मैं प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ। ये जो प्राइमर है वो है स्विस ब्यूटी का सिलिकॉन बेस प्राइमर है। फ्रेंड्स, आपकी यदि ऑयली स्किन है तो आप हमेशा सिलिकॉन बेस प्राइमर ही यूज़ कीजिए और प्राइमर को भी अच्छे से अपनी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब होने दीजिए ताकि जो आपके पोर्स वगैरह हैं वो ब्लर आउट हो जाए, साथ ही साथ एक जो कवरिंग है वो आपकी स्किन के ऊपर create हो जाए ताकि जो आपका makeup वगैरह है वो स्किन के अंदर पेनिट्रेट ना कर पाए। तो उस तरह से आपको जो प्राइमर होता है उसे भी अप्लाई करने के बाद एक मिनट तक अपने फेस पर अच्छे से मसाज करनी है।
देखिए फ्रेंड्स, मुझे भी एक से दो मिनट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ लैक्मे का सीसी क्रीम। यहाँ पर मैं कोई फाउंडेशन वगैरह अप्लाई नहीं कर रही हूँ क्योंकि आ, मुझे फाउंडेशन नहीं यूज़ करना था। ना फाउंडेशन अप्लाई करूँगी, ना कंसीलर और ना ही कॉम्पैक्ट। मैं सिंपली makeup कर रही हूँ करवाचौथ के लिए। तो इस तरह से आपको लैक्मे की सीसी क्रीम डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लेनी है। आप किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ करें, उसे डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस, नेक, ईयर और सभी जगह पर अच्छे से लगा लीजिए और उसी के बाद उसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए ताकि जो उसे अप्लाई करना होता है वो बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है। इस फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कंसीलर अप्लाई नहीं कर रही हूँ, इसलिए जो अपनी आईलिड्स होती है उसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा लैक्मे सीसी क्रीम अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। तो इस तरह से यहाँ पर मैं कोई भी ब्रश भी यूज़ नहीं कर रही हूँ और जो अपना बेस है वो create कर रही हूँ मैं अपने हैंड की हेल्प से। इस तरह से मैंने ब्लेंड कर लिया है लैक्मे सीसी क्रीम को नेक, ईयर और अपने फेस पर अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है मैंने। उसके बाद मैं इसे सेट करूँगी स्पिंस के बीबी पाउडर से। ये लूज़ पाउडर है फ्रेंड्स, लेकिन यदि आप डेली यूज़ में अप्लाई करना चाहते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा पाउडर है। इसी भी मैं डॉट डॉट मोशन मैं अप्लाई करूँगी पूरे फेस पर, नेक पर और ईयर पर मैंने अच्छे से डॉट डॉट बना लिया है। उसके बाद अपने हैंड की हेल्प से ही मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इस तरह से मैंने लैक्मे सीसी क्रीम और जो पॉन्ड्स का स्पिंस बीबी पाउडर होता है उससे मैंने अपना बेस कर लिया है कंप्लीट। उसके बाद मैं यहाँ पर अपनी ब्रॉस को फिल करूँगी। तो ये एक पैलेट है मेरे पास जिससे मैं डार्क ब्राउन शेड को लेकर के अपनी ब्रॉस को फिल कर रही हूँ और यहाँ पर मेरी ब्रॉस फिल हो चुकी है। मैं स्पूली की हेल्प से उसे अरेंज कर लूँगी। थोड़ा सा जो हमारे हेयर्स होते हैं वो थोड़े बहुत भी इधर उधर हो जाते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। तो इस तरह से मैंने स्पूली की हेल्प से उन्हें कॉम कर लिया है। फ्रेंड्स उसके बाद यहाँ पर मैं अप्लाई करूँगी makeup सेटिंग स्प्रे, क्योंकि यहाँ पर मेरा बेस makeup कंप्लीट हो चुका है। तो ये है मेरा स्विस ब्यूटी का makeup सेटिंग स्प्रे और उससे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं डैप टैप मोशन में थोड़ा सा अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आपको उसे रब नहीं करना है, उसे डैप डैप मोशन में उसे ब्लेंड करना है। उसके बाद मेरे पास एक ये है पैलेट जिसकी हेल्प से मैं अपनी क्रीज लाइन बिल्डअप कर रही हूँ और उसके बाद जो मेरे लहंगे में ग्रीन कलर है वो मैं जस्ट कॉर्नर में अप्लाई कर रही हूँ। ये दोनों आइज़ के कॉर्नर में मैंने ग्रीन कलर अप्लाई कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर मैं अप्लाई करूँगी पेन लाइनर।
इस तरह से मैंने लाइनर ड्रॉ कर लिया है अपनी आईज़ पर। और उसके बाद यहाँ पर मैं अप्लाई करने वाली हूँ काजल। ये मेरा ब्लू हेवन का काजल है और काफ़ी अच्छा है ये काजल, लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है और स्मज भी नहीं होता है। तो इस तरह से मैंने काजल अप्लाई कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ आउटलाइनर। इससे हमारे लिप्स का शेप बहुत ही अच्छा दिखता है। तो आउटलाइन ड्रॉ कर चुकी हूँ अपने लिप्स पर। उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगी लिपस्टिक। तो हमारे करवाचौथ मेकअप के लिए रेड लिपस्टिक ही बहुत ज़्यादा परफेक्ट होगी। तो यहाँ पर मैं डेजलर की रेड कलर की लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। और उसके बाद मैं अपने चेक्स पर अप्लाई करूँगी ब्लश। तो मेरे पास सेम पैलेट में ब्लश के भी शेड्स हैं, तो उसी में से मैं ब्लश अप्लाई कर रही हूँ अपने चिक बोन पर। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ब्लश अप्लाई कर लिया है अपने चिक्स बोन पर। करूँगी हाइलाइटर। तो फ्रेंड्स, हाइलाइटर की पैलेट है मेरे पास ये एक, जिसमें से मैं अपने फेस पर हाइलाइटर अप्लाई करूँगी। तो एक छोटे से ब्रश की हेल्प से मैं हाइलाइटर लगाऊँगी अपनी चिक बोन पर, ब्लशर के जस्ट अपर पोर्शन में। तो यहाँ पर मैं इस तरह से हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। इसके अलावा मैं हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ अपने फॉरहेड पर। इस तरह से फॉरहेड पर मैंने अप्लाई कर लिया था। और उसके बाद अपनी चिन एरिया पर, साथ ही साथ अपने लिप्स के ऊपर। फ्रेंड्स, उसके बाद अपने फिंगर की हेल्प से मैं अपनी ब्रॉ बोन्स जो होती है उसके ऊपर भी हाइलाइटर अप्लाई करूँगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक प्रोवाइड करता है। और उसके बाद जब मेरा makeup पूरा कंप्लीट हो जाता है तो एक बार और मैं यहाँ पर makeup सेटिंग स्प्रे अप्लाई करूँगी अपने फेस पर, ताकि मेरा makeup लॉन्ग लास्टिंग बना रहे। और सेम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं अपने makeup को सेट कर लूँगी डैप डैप मोशन में। और उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पर सिंदूर, जो कि आज के makeup का हीरो है। और उसके बाद लास्ट में मैंने अप्लाई किया है यहाँ पर बिंदी, स्टोन वाली बिंदी लगाई है मैंने। बट ये बिंदी मुझे फेस पर कम अच्छी लग रही थी, इसलिए लास्ट में मैं शायद इसे बदल भी लूँगी। और उसके बाद मेरे पास एक सेट है, वो सेट मैंने यहाँ पर पहन लिया था और साथ ही साथ उसके इयरिंग्स भी पहन लिए थे। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने बिंदी चेंज कर ली है। और साथ ही साथ जो मैं मस्कारा है वो भी भूल गई थी, तो वो मैं मैंने अप्लाई कर लिया है। तो ये देखिए, इसके बाद मैंने लगा लिया एक छोटा सा बॉर और हेयर स्टाइल create कर ली है। सिंपल सी हेयर स्टाइल बनाई है मैंने। और साथ ही साथ जो अपना दुपट्टा है लहंगे का, उसे भी अरेंज कर लिया है।
और उस पर एक कमरबंद भी लगा दिया है ताकि उसे और भी अच्छा लुक मिल सके। फ्रेंड्स, इस लहंगे के दुपट्टे को आप सर पर भी डाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने बाद में इसे सर पर भी डाल के आपको बताया है, आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि करवाचौथ में हम पूजा के दौरान तो सर पर पल्लू रखते ही हैं, तो इस तरह से अब आप, आप अप्लाई कर सकते हैं। I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और मेरा वीडियो आपको थोड़ा बहुत भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you so much friends for watching my video. Bye bye, take care.